हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और अगर नहीं तो आज के वीडियो के बाद ज़रूर हो जाएंगे।
तो सुनिए आपने ये मज़ेदार करारी आवाज़। तो आज हम बनाएंगे विंटर स्पेशल तिल पापड़ी, जो बनेगी घर पर बहुत ही आसान तरीके से, बाज़ार से भी बेटर। तो बिना देर किए करते हैं शुरू से शुरू। तो रेसिपी की शुरुआत करने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ चॉपिंग बोर्ड, जिस पर मैं बहुत ही अच्छी तरह से ऑयल लगाने वाली हूँ। आप चाहें तो देसी घी भी लगा सकते हैं और साथ ही हम बेलन पर भी बहुत ही अच्छी तरह से ऑयल या घी लगा लेंगे। आप चाहें तो चकले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे रखेंगे साइड में। इसके बाद हम लेंगे एक पैन, इसमें हम डालेंगे चार टेबलस्पून तिल और इस तिल को हम धीमी आंच पर एक मिनट के लिए भून लेंगे ताकि इसमें से मॉइस्चर निकल जाए और हमारे तिल हल्के से रोस्ट हो जाएं। बस ध्यान रखिएगा, इसे बहुत ज़्यादा देर हमें नहीं भूनना है। तो करीब एक मिनट हो चुका है धीमी आंच पर इसे भूनते हुए, तिल रोस्ट हो चुके हैं। तो गैस को ऑफ करेंगे और इस तिल को हम करेंगे पूरी तरह से ठंडा। इसके बाद दोबारा से गैस पर पैन को रखेंगे और इसमें डालेंगे हम चीनी। तो जितने आपने तिल लिए हैं उतनी ही चीनी आपको यूज़ करनी है। तो मैंने चार चम्मच तिल लिए थे तो चार चम्मच ही चीनी मैं यूज़ कर रही हूँ। तो अब हम करेंगे गैस को ऑन और इस चीनी को करेंगे कैरमलाइज्ड, यानी कि इस चीनी को आपको पिघलाना है। इस चीनी को कैरमलाइज करने के दो तरीके हैं, एक है हाई फ्लेम पर और एक होता है लो मीडियम फ्लेम पर। अगर आप इसे हाई फ्लेम पर कैरमलाइज करते हैं तो आपका काम बहुत जल्दी हो जाता है, लेकिन चीनी का कलर थोड़ा सा डार्क हो जाता है, तो जिसकी वजह से क्या होता है कि आपकी जो पापड़ी है उसका कलर थोड़ा सा ब्राउन होता है। लेकिन अगर आप इस चीनी को लो फ्लेम या फिर मीडियम फ्लेम पर कैरमलाइज करेंगे तो आपकी पापड़ी थोड़े से सफ़ेद रंग की या लाइट ब्राउन कलर की बनती है। तो आपको आपकी पापड़ी का कलर जैसा भी चाहिए हो, आप उसी तरह से अपनी चीनी को कैरमलाइज कर सकते हैं। वैसे आज के वीडियो में मैं हाई फ्लेम और लो फ्लेम दोनों पर ही शुगर को कैरमलाइज करके पापड़ी बनाने वाली हूँ, तो इससे आपको आइडिया हो जाएगा कलर का कि पापड़ी का कलर आपको कैसे चाहिए। वैसे टेस्ट दोनों का सेम रहता है, तो आप कोई भी तरीके से इसे कैरमलाइज कर सकते हैं। फिलहाल बातों बातों में आप देख सकते हैं चीनी पूरी तरह से कैरमलाइज हो चुकी है और इसका कलर बढ़िया तरीके से आ चुका है। तो बस अब हम गैस को करेंगे ऑफ और काम को करेंगे बहुत जल्दी। तो जो हमने तिल रोस्ट करके रखे थे फटाफट से डालेंगे और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इस स्टेज पर आपको बहुत जल्दी काम करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। तो आप देख सकते हैं तिल और शुगर अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो फटाफट से हम चलेंगे हमारे प्लेटफॉर्म की तरफ और इस पर हम निकाल लेंगे हमारे मिक्सचर को।
तो अब हम इस गर्मा गर्म मिक्सचर को करेंगे रोल बेलन से। तो इसे वैसे ही रोल करना है जैसे कि हम चपाती को करते हैं, लेकिन इस काम को आपको बहुत जल्दी जल्दी करना है क्योंकि ये जो मिक्सचर है वो बहुत जल्दी सख्त हो जाता है। तो जब तक ये गर्म है तब तक ही आप इसे बढ़िया तरीके से रोल कर सकते हैं। तो इसे जितनी जल्दी आप जितना पतला रोल कर सकते हैं उतना कर लीजिएगा, क्योंकि ये मिक्सचर जो है वो कुछ ही सेकंड में ठंडा हो जाता है। तो इसे रोल करने के बाद एक चाकू की हेल्प से आप इसको इस तरह से स्क्रेप कर दीजिएगा ताकि ये बहुत ही आसानी से इस सरफेस के ऊपर से उठ सके। तो अभी ये थोड़ा सा गर्म है, आप देख सकते हैं थोड़ा सा सॉफ्ट लग रहा है, तो इसे हम थोड़ा सा ठंडा करेंगे ताकि ये सख्त हो जाए। तो आप देख सकते हैं ये ठंडा हो चुका है कुछ सेकंड में ही और एकदम से बढ़िया कड़क होके रेडी हो चुका है। तो हमारा एक पापड़ बनके रेडी है। इसी तरह से हम दूसरा तिल पापड़ भी बनाएंगे। अच्छा, तिल पापड़ बनाते वक्त आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि जब भी आप तिल पापड़ बनाएं हमेशा छोटे-छोटे बैचेस में ही बनाइएगा, यानी कि छोटी-छोटी क्वांटिटी में ही आपको इसे बनाना है, क्योंकि अगर आप एक बार में बहुत ज़्यादा तिल पापड़ बनाने की कोशिश करेंगे तो आपका रिजल्ट बहुत अच्छा नहीं आता। तो मैं सजेस्ट करूंगी कि इसको छोटे-छोटे बैचेस में ही बनाइएगा। तो आप देख सकते हैं हमारा दूसरा बैच में भी दूसरा तिल पापड़ बनके बढ़िया तरीके से रेडी हो चुका है। तो आप देख सकते हैं ये कितना ग्लॉसी और एकदम पतला परफेक्ट बना है। तो फ्रेंड्स, हमारे दोनों तिल पापड़ बनके रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं इसका कलर थोड़ा सा डार्क है क्योंकि इस बैच में मैंने शुगर को हाई फ्लेम पर कैरेमलाइज किया था, और इसका कलर थोड़ा सा लाइट है क्योंकि इस बैच की शुगर को मैंने लो फ्लेम पर कैरेमलाइज किया था। तो आप कलर डिफरेंस से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको कौन सा कलर अच्छा लगता है और आप किस तरह से शुगर को कैरेमलाइज करने वाले हैं। वैसे टेस्ट दोनों का ही सेम आता है, तो आप कलर जैसा चाहें वैसा रख सकते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कि कितनी बढ़िया बनी है हमारी ये तिल पापड़ी। सुनिए आपने इसकी आवाज़ कितनी बढ़िया है।
तो फ्रेंड्स, कुछ ही मिनटों में हमारी पतली कुरकुरी टेस्टी तिल पापड़ी बनकर तैयार है। इसे आप एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं और जब चाहें एंजॉय कर सकते हैं। तो इस मज़ेदार रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।